So hello friends, welcome back to your channel. तो आज हम General Knowledge की सीरीज टू लेके आए हैं BSc Nursing Entrance Examination के लिए, और ये General Knowledge के क्वेश्चन AIIMS के BSc Nursing based GK questions पे बेस्ड है। ओके, तो हमारे चैनल के साथ आप बने रहिए, हमारे चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आइए सीधे चलते हैं वीडियो की तरफ। Question number one, Birbal Sahni was a, Birbal Sahni कौन थे? जोलॉजिस्ट थे, फाउंडर थे सेंट्रल ड्रग्स इंस्टीट्यूट, ये सीडीआरआई लखनऊ बेस्ड इंस्टीट्यूट है। ऑर्निथोलॉजिस्ट थे, जो मतलब चिड़ियों वाला जो स्टडी करते हैं। क्या पेलियो बॉटनिस्ट थे? तो इसका सही आंसर क्या है? बीरबल साहनी एक पेलियो बॉटनिस्ट है, ऑप्शन नंबर डी। और Birbal Sahni institute of palaeobotany ये लखनऊ में बना भी हुआ है। तो बीरबल साहनी एक पेलियो बॉटनिस्ट थे। Second number question, Nobel Prize in chemistry for the year 2020 was awarded to. अब ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उसमें बहुत से आंसर छुपे हुए हैं। नोबेल प्राइज हर साल मिलता है, तो 2020 में जो केमिस्ट्री के लिए नोबेल प्राइज मिला है वो किसको मिला है? ये चार ऑप्शंस हैं, तो ये कठिन नाम आपको लग रहे हैं। इसका सही आंसर जो है ये फर्स्ट वाला है, Emmanuelle Charpentier and Jennifer A Doudna. तो इन दोनों को मिला था केमिस्ट्री में Nobel Prize for the year 2020। किस लिए मिला है ये जान लीजिए, ये मिला है इनको जीनोम एडिटिंग के लिए। तो ये भी क्वेश्चन आ सकता है, जीनोम एडिटिंग के लिए इन दोनों को नोबेल प्राइज पीस केमिस्ट्री के लिए आपको मिला है। सेकेंड ऑप्शन है Roger Penrose and Reinhard Genzel and Andrea Ghez. अब ये रॉजर पेनरोज ये अलग हैं और ये दोनों अलग हैं, ठीक है। तो रॉजर पेनरोज को ब्लैक होल के रिस्पेक्ट में मिला था नोबेल प्राइज फिजिक्स की फील्ड में, और रेनार्ड गेंजेल और एंड्रिया गेस इन दोनों को ही फिजिक्स की फील्ड में ही मिला है, और वो मिला है विद रिस्पेक्ट टू एक कॉम्पैक्ट ऑब्जेक्ट इन्होंने डिस्कवर किया था गैलेक्सी में, इसके लिए मिला है। Harvey J Alter, Michael Houghton and Charles M Rice, ये मिला है नोबेल प्राइज मेडिसिन की फील्ड में, और ये मिला है discovery of hepatitis C virus. और लुइस ग्लक, ये लुइस ग्लक मिला है in the field of literature. तो इस क्वेश्चन में कई आंसर्स हैं। तो पहला जो है Emmanuelle Charpentier and Jennifer Doudna, ये सही आंसर है नोबेल प्राइज केमिस्ट्री के लिए, और ये मिला है जीनोम एडिटिंग के लिए। ओके, ये जो सेकंड नंबर वाला ऑप्शन है, ये दो हैं, इनको अलग अलग मिला है फिजिक्स की फील्ड में, एक को black hole discovery, black hole के रिस्पेक्ट में, और दूसरा कॉम्पैक्ट डिस्कवरी की गैलेक्सी में, ये फिजिक्स की फील्ड में मिला है। थर्ड ऑप्शन जो है हार्वे ऑल्टर, माइकल हॉटन और चार्ल्स एम राइस, ये तीनों एक ही ग्रुप के हैं और इनको मिला है discovery of hepatitis C virus. याद रखिएगा हेपेटाइटिस सी वायरस। और अब देखिए नोबेल प्राइज जो है सिक्स फील्ड में दिया जाता है, फिजिक्स में दिया जाता है, ठीक है, ये है, केमिस्ट्री में दिया जाता है, उनके नाम ये है, मेडिसिन में दिया जाता है, उनके नाम ये है, और ये दिया जाता है लिटरेचर फील्ड में, उनके नाम ये है, एक इकोनॉमिक्स फील्ड में दिया जाता है, और एक दिया जाता है in the field of peace. Nobel peace prize किसे मिला था? वो मिला था वर्ल्ड फूड प्रोग्राम। आइए क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन है the longest highway tunnel in India is. अब चार ऑप्शन यहाँ दिए हुए, पीर पंजाल टनल कश्मीर में, अटल टनल रोहतांग में, की घाट की गोनी की बनिहाल टनल, ठीक है। अब यहाँ ध्यान रखिए, क्वेश्चन है लॉन्गेस्ट हाईवे टनल, तो हाईवे टनल जो है वो है अटल टनल रोहतांग में। रोहतांग टनल पहले का नाम था, अब इसका नाम हो गया अटल टनल। ये लॉन्गेस्ट हाईवे टनल है, लेकिन रेलवे टनल इससे बड़ा है, लेकिन क्योंकि रेलवे है उसका नाम है पीर पंजाल टनल कश्मीर। तो, तो पीर पंजाल ज्यादा लंबा टनल है, लेकिन वो रेलवे का टनल है। तो हाईवे टनल कौन सा सबसे लंबा है? अटल टनल रोहतांग टनल।
क्वेश्चन नंबर फोर, एक पिंक प्रोटेक्शन प्रोजेक्ट चला था for the protection of women. अभी पूछा जा रहा है किस स्टेट में लॉन्च हुआ था। Pink protection project was for the protection of women is launch in which state? Kerala, UP, Bihar या गुजरात। तो ये पिंक प्रोटेक्शन प्रोजेक्ट जो है लॉन्च हुआ है in the state of Kerala. तो ऑप्शन इसका क्या है? केरला। क्वेश्चन नंबर फाइव, अभी पूछा था which is known as the garden city of India. तो एक ऐसी सिटी है इंडिया में जिसको गार्डन सिटी कहते हैं, वो क्या है? मैसूर है, दिल्ली है, बेंगलुरु है या चंडीगढ़ है। तो इसका सही ऑप्शन है बेंगलुरु, ऑप्शन नंबर सी बेंगलोर। ठीक है। Question number six, the main occupation of the people of Indus valley civilization. तो इस तरीके से वैरायटी ऑफ क्वेश्चन आ सकते हैं। तो इंडस वैली सिविलाइजेशन का मेन ऑक्यूपेशन क्या रहता था पीपल का? हंटिंग रहता था, कैटल ट्रेडिंग मतलब क्या चराते थे भेड़ बकरियां, या एग्रीकल्चर काम करते थे, या माइनिंग काम करते थे। उसका सही आंसर है मेन ऑक्यूपेशन था वो एग्रीकल्चर था। Question number seven, average home noise is usually. अब आपको पता होना चाहिए नॉइज जो होता है, शोर जो होता है, उसका पैरामीटर मेजर करने के लिए डेसिबल यूनिट्स में मेजर किया जाता है। तो होम नॉइज मतलब एक जनरल नॉइज जो कन्वर्सेशन का होता है वो कितना रहता है? तीस डेसिबल, चालीस डेसिबल, अस्सी डेसिबल, एक सौ बीस डेसिबल। तो जो एवरेज नॉइज होता है वो होता है फोर्टी डेसिबल। ठीक है, तो फोर्टी टू फोर्टी फाइव एक अच्छी नॉइज मानी जाती है in terms of home noise. Eighth question, which city was declare as the cleanest city in the India. तो ये एक जनरल क्वेश्चन है लेकिन ये पता होना चाहिए। तो जो स्वच्छता मिशन चलता है उसके थ्रू हर आ, आ, क्या कहते हैं ईयर में जो है क्लीनेस्ट सिटी निकाली जाती है। तो इसमें चार ऑप्शन दिए, गुवाहाटी, दिल्ली, लुधियाना, इंदौर। और इंदौर लगातार चल रही है सिटी इंडिया की cleanest city. Okay, question number nine, अब देखिए इसमें भी कई आंसर्स हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन पूछा है Neeraj Chopra who won the gold medal in javelin throw at Tokyo Olympic set his longest Olympic throw at. मतलब नीरज चोपड़ा जी ने गोल्ड मेडल हमारे लिए जीता था, जैवलिन में जीता है टोक्यो ओलंपिक्स में। ठीक है, तो ये गोल्ड मेडल है जैवलिन में है और टोक्यो ओलंपिक्स में है। अब इन्होंने जो थ्रो किया था वो कितने लेंथ का था, तो इनका अपना बेस्ट अलग है, लेकिन जो इन्होंने ओलंपिक्स में थ्रो किया है वो क्या है, 87.58, 86.01, 90 मीटर के 85 मीटर। तो इनका जो अपना थ्रो है जो ओलंपिक्स में इन्होंने किया उस पर गोल्ड मेडल मिला है वो है 87.58 मीटर। क्वेश्चन नंबर 10, अब जैसे डिजिटल प्लेटफॉर्म कहीं लॉन्च होता है उस पर पूछा जा सकता है। तो एक ministry of agriculture and farmers welfare Narendra Singh Tomar ji ने एक ऐप लॉन्च किया या एक डिजिटल प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है फार्मर्स की हेल्प के लिए, जिसका ऑब्जेक्टिव है right information at right time. तो इस डिजिटल प्लेटफॉर्म का नाम क्या है? किसान पक्ष, किसान मेला, किसान सारथी, किसान टेक। तो फार्मर आंदोलन आपको पता चल रहा है, तो ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट बन सकता है। तो इसका सही आंसर है किसान सारथी। क्वेश्चन नंबर इलेवन, ऐसे ही एक लैब ऐप जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जीओआई मतलब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने लॉन्च किया है मत्स्य सेतु ऐप। ये किस लिए है? इंडियन एग्रीकल्चर फार्मर्स के लिए कि कैश क्रॉप वाले फार्मर्स के लिए कि इंडिया एक्वा फार्मर्स के लिए कि वर्डी वाटर फार्मर्स के लिए? तो इसका सही आंसर है एक्वा फार्मर्स के लिए, मतलब जो फ्रेश वाटर कल्चर करते हैं, फ्रेश वाटर में फार्मिंग करते हैं स्पीशीज का, उनके लिए ये बेसिकली मत्स्य सेतु ऐप है। अभी क्वेश्चन आता है question number twelve, UP first AYUSH university will be establish है। तो अभी अनाउंसमेंट हुआ था इसमें आयुष मतलब जिसमें जो B M S, B M S, B H M S जैसे कोर्सेज आते हैं, तो उसके लिए आयुष यूनिवर्सिटी स्टैब्लिश हो रही है उत्तर प्रदेश में। वो कहाँ स्टैब्लिश हो रही है? लखनऊ, गोरखपुर, वाराणसी, कानपुर। तो इसका सही आंसर है गोरखपुर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 13, अब देखिए यहाँ एक नया question, the youngest individual Olympic gold medalist in the history of Olympics is. तो पूरे हिस्ट्री ओलंपिक्स में एक ओलंपिक गोल्ड मेडलिस्ट है जो सबसे कम उम्र की है, ठीक है, वो कौन है? ब्राजील की है कि इंडिया की है, यूएसए की है, जापान की है? तो नाम याद करने से बेटर है कि आप याद कर लीजिए, जापान मोमिजी निशिया। तो जापान मोमिजी निशिया, इन्होंने 13 साल की उम्र में यंगेस्ट ओलंपिक गोल्ड मेडल जीता है और ये जीता है स्केट बोर्डिंग में, ठीक है, स्केट बोर्डिंग स्पोर्ट में इन्होंने यंगेस्ट हैं जिन्होंने ओलंपिक गोल्ड मेडल जीता है और पूरी हिस्ट्री में यंगेस्ट प्लेयर रही है जो कि गोल्ड मेडल जीती, Japan Momiji Nishiya. Question number 14, अब मीराबाई चानू का नाम आ रहा है। Mirabai Chanu won the silver medal for India in Tokyo Olympics in, तो टोक्यो ओलंपिक्स इन्होंने सिल्वर मेडल जीता था, किस में जीता था? बैडमिंटन में, रेसलिंग में, टेबल टेनिस में, बॉक्सिंग में? तो इसका आंसर है रेसलिंग। तो मीराबाई चानू ने सिल्वर मेडल जीता है in the field of wrestling. अब फुटबॉल की बात कर लेते हैं, तो यूरो 2020 बहुत फेमस है फुटबॉल के रिस्पेक्ट में। तो पूछा गया यूरो 2020 जो फुटबॉल खेला जाता है उसके अब की बार के विनर कौन है? फ्रांस है, इंग्लैंड है, इटली है कि यूएसए? बल्कि 2021 का कहा जाएगा इसे, तो इसका आंसर है इटली, इटली। अब विंबलडन मतलब लॉन टेनिस के क्वेश्चन भी बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं और विंबलडन एक बहुत प्रमुख चैंपियनशिप मानी जाती है। तो विंबलडन चैंपियनशिप जो अभी हुई थी उसमें मेंस सिंगल टाइटल किसने जीता था? राफेल नडाल ने, रॉजर फेडरर ने, कि नोवाक जोकोविक ने, कि एंड्रे अगासी? तो इसका सही आंसर है नोवाक जोकोविक ने अब की बार का मेंस सिंगल टाइटल 2021 के लिए जीता है और ये सर्बिया के रहने वाले हैं, याद रखिएगा इसे। क्वेश्चन नंबर 17, कारगिल विजय दिवस किस दिन मनाया जाता है? ठीक है, अब इसमें देखिए डेट सेम है, मंथ डिफरेंस है, 26 जुलाई, 26 जून, 26 फरवरी की 26 दिसंबर। तो इसका सही आंसर क्या है? 26 जुलाई, इसे याद रखिएगा। अब क्वेश्चन नंबर 18, ठीक है, तो नर्सिंग का पेपर है तो कुछ हो सकता है वैक्सीन के बारे में बात आए। तो कोवैक्सीन जो है ए, एक जो inactivated virus based COVID nineteen vaccine, याद रखिए कोवैक्सीन एक इनएक्टिवेटेड वायरस है, ठीक है, इनएक्टिवेटेड वायरस बेस्ड वैक्सीन है और जो कि कोविशील्ड मैसेंजर आरएनए बेस्ड होती है। तो कोवैक्सीन जो inactivated virus based COVID nineteen vaccine है, इसको किसने डेवलप किया है? फाइजर ने, भारत बायोटेक, एस्ट्राजेनेका या मॉडर्ना ने? इसका सही आंसर क्या है? भारत बायोटेक ने। एस्ट्राजेनेका ने कोविशील्ड डेवलप की है। 19, अब एक होम टेस्टिंग किट भी आई है कोविड की, तो पूछा गया India first home test kit for COVID, कई होम टेस्ट किट आई है, तो जो first develop home test kit थी उसका नाम क्या था? कोविशील्ड, कोवैक्सीन, कोविसेल्फ या कोविकिट? कोविशील्ड तो वैक्सीन है जो कि एस्ट्राजेनेका डेवलप की थी, कोवैक्सीन डेवलप की थी भारत बायोटेक ने, कोविसेल्फ सही आंसर है, कोविकिट नहीं। तो कोविसेल्फ जो है पहली होम टेस्ट किट कोविड नाइन्टीन के लिए डेवलप की गई है। अब क्वेश्चन आता है कि ये क्वेश्चन भी बहुत फेमस है कि which article of constitution was scrapped in latest which gave special rights to state of Jammu and Kashmir. तो जम्मू कश्मीर को जो स्पेशल राइट्स देता था वो कौन सा आर्टिकल है जिसको अभी स्क्रैप किया गया है? आर्टिकल 356 है, 14 है, 370 है कि 371 है? ठीक है, तो इसका सही आंसर है आर्टिकल नंबर 370। तो ये रहे हमारे आज के क्वेश्चन, ऐसे हम और क्वेश्चन डिस्कस करते रहेंगे। तो इस पैटर्न के क्वेश्चन आप तैयार करते रहिए, यही क्वेश्चन आ जाए जरूरी नहीं, क्वेश्चन थाउजेंड्स होते हैं। ये हमारे चैनल के साथ, thank you very much and best of.